आप सभी छात्र काफ़ी दिनों से कह रहे थे कि सर त्रैमासिक परीक्षा का टाइम टेबल आ जाए तो बता देना। तो प्रिय छात्रों, त्रैमासिक परीक्षा का टाइम टेबल आ गया है, जिसे आप नोट कर सकते हैं, अपनी कॉपी में लिख सकते हैं किस दिन किस विषय का पेपर है, उसी के हिसाब से आपको तैयारी करनी है। और दूसरी बात यह इम्पोर्टेंट है कि आपको जो महीने के हिसाब से लर्निंग टाइम टेबल दिया गया है, तो सितंबर तक जितने भी चैप्टर हैं तो उन सभी चैप्टर के प्रश्नों के उत्तर आपको याद करने हैं। और जो चैप्टर हट गया है, रिड्यूस सिलेबस से पता चल जाएगा कि जो चैप्टर हट गया है या टॉपिक हट गया है तो उसके प्रश्न परीक्षा में नहीं आएंगे। ठीक है, तो ये जानकारी इसमें थी। अब यहाँ पर जो आपका जो पेपर है वो उसका टाइम भी लिखा हुआ है, तो ढाई घंटे का आपका मतलब आपके सभी पेपर होंगे ढाई ढाई घंटे के, पहले तीन घंटे के होते थे, तो यहाँ पर उन्होंने बता दिया है। ठीक है, और और जानकारी देख लेते हैं क्या क्या इम्पोर्टेंट है। तो देखो, ये आपका टाइम टेबल आ गया है। यहाँ पर आप देखो, यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, समझो बात। हाई स्कूल त्रैमासिक परीक्षा समय सारणी 2021-22, समय प्रातः 10:30 बजे से 1 बजे तक। तो यहाँ स्पष्ट हो जाता है, ढाई घंटे में आपको पेपर हल करना है। ठीक है, और यहाँ पर देखो, यह जो टाइम टेबल है कक्षा 9 और 10 दोनों कक्षाओं के लिए है। दिनांक, दिन और विषय। जैसे कि यहाँ पर हम देखते हैं कि 24 तारीख को अंग्रेजी का पेपर है। कक्षा 9 और 10 की जो परीक्षा है तो 9 का भी अंग्रेजी का पेपर है और 10 का भी अंग्रेजी का पेपर है 24 तारीख को। 25 तारीख को हिंदी का पेपर है दोनों कक्षाओं का। 27 तारीख को गणित का पेपर है। 28 तारीख को आपका इसमें गैप रहेगा, लेकिन जिन छात्रों ने एक जो अलग विषय होता वो लिया है तो उनका पेपर होगा। फिर 29 तारीख को विज्ञान का पेपर है। 30 तारीख को संस्कृत का पेपर है। अब कई छात्र संस्कृत नहीं लेते हैं तो उर्दू ले लेते हैं, तो उनका उर्दू का पेपर होगा। फिर यहाँ पर आप देख रहे हैं कि और जो मराठी भाषा लेते हैं वो बात की बात है, तो उनका वही पेपर होगा। अब हम देखते हैं कि 30 तारीख के बाद फिर आपका आपका जो पेपर है वो 1 तारीख को है। 1 सितंबर को आपका पेपर है सामाजिक विज्ञान का। तो ये दिनांक, दिन और विषय ये आप अपनी कॉपी में नोट कर लीजिए। और टाइम टेबल ये आपके सामने आ ही गया है और ढाई घंटे का ये पेपर है, तो पूरी जानकारी आपके सामने थी। अब हम देखते हैं कक्षा 11 और 12 का टाइम टेबल।
तो यहाँ पर आप देखो, एक कक्षा ग्यारह और बारह का टाइम टेबल है। देखते हैं हायर सेकेंडरी त्रैमासिक परीक्षा समय सारणी 2021-22, समय है दोपहर एक तीस बजे से चार बजे तक। तो जैसे ही आपके कक्षा नौ और दसवीं के त्रैमासिक पेपर समाप्त होंगे, खत्म होंगे एक बजे तक, एक बजे के बाद आपकी कक्षा ग्यारह और बारह के पेपर शुरू हो जाएंगे, ये आपको ध्यान रखना है। उसी दिन सभी कक्षाओं के पेपर हैं। अब टाइम टेबल आप अपनी कॉपी में नोट कर लीजिए, आपके सामने टाइम टेबल है। तो दिनांक और दिन, कक्षा ग्यारह और बारह और विषय। तो देखो, हम संक्षिप्त में समझते हैं कि 24 तारीख को कक्षा ग्यारह और बारह का भौतिक शास्त्र का पेपर है। जिन्होंने व्यवसाय अध्ययन लिया है उनका व्यवसाय अध्ययन का पेपर है, इतिहास का पेपर है। तो आपने जब अपने स्कूल में एडमिशन लिया था तो आपने विषय भी भरे थे कि हमको ये लेना ये लेना, तो उसी के हिसाब से ही आपका टाइम टेबल है। आप अच्छे से समझ सकते हैं कि आपने कौन सा विषय लिया था। फिर हम देखते हैं 25 तारीख को बायोटेक्नोलॉजी का पेपर है। फिर हम देखते हैं 27 तारीख को रसायन शास्त्र केमिस्ट्री का पेपर है। फिर हम देखते हैं 28 तारीख को राजनीति शास्त्र पॉलिटिकल साइंस का पेपर है। फिर हम देखते हैं 29 तारीख को तो ये समाजशास्त्र का पेपर है दोनों कक्षाओं का, कक्षा ग्यारह और बारह। और फिर देखते हैं 30 तारीख को तो हिंदी का पेपर है कक्षा और ग्यारह बारह का, दोनों कक्षाओं को मिलाकर के टाइम टेबल बनाया गया है। और फिर एक तारीख को, एक September को अंग्रेजी का पेपर है। और फिर चार तारीख को संस्कृत विषय का पेपर है। तो ये आपका टाइम टेबल था, इसी के हिसाब से आपको तैयारी करनी है और जो रिड्यूस सिलेबस है उसके हिसाब से आपको देखना है। जो चैप्टर या टॉपिक हटा दिए गए हैं वो इस परीक्षा में नहीं पूछे जाएंगे और जो आपके पास लर्निंग टाइम टेबल है तो September तक त्रैमासिक परीक्षा में आना है, तो September तक जितने भी चैप्टर उसमें लिखे हुए हैं, अध्याय लिखे हुए हैं, उनका ही अध्ययन करना है। तो आपको एक रणनीति के तहत अध्ययन करना है, समझना है, तो आप सफलता अच्छी पा सकते हैं, अच्छे अंक आ सकते हैं।